राम चरी समान सलीली गवावा तुलसी प्रिप्थ ये कथा सुनावा आज से आरंभ होता है श्री राम चरीत मानस के पांच में सोपान सुन्दर कांड का संगीत बद्ध पाथ मंगला चरण के श्लोक में गोस्वामी तुलसी दास ने श्री राम की निर्भरा अर्थात पून भग्ति की याचना करते हुए जगदीश्वर के राम रूप की वंदना की है माया से मनुष्य रूप धारन करने वाले रखुकुल मनी, शान्त चित, शाश्वत शान्ति देने वाले सर्व व्यापी और सभी प्रकार के प्रमानों से परे हैं इस वंदना के पश्यात भग्त कवी ने अतुलित बलवाले पवनिसुत हनुमान को प्रणाम निवेदित किया है, जिने सुमेरु परवत के समान कान्ति प्राप्थ है, किन्तु जो दैट्यों का विनाश करने के लिए अगनी रूप धारन कर लेते हैं सागर तट पर रीच राज जामबवान के प्रेरणा भरे वचन सुनकर पवन पुत्र हनुमान को अपनी क्षमता और सामर्थे का ज्ञान प्राप्थ हुआ शांतम शाज्वतम रमे अमनहम निर्वार्ण शांति प्रदम्व। ब्रम्हा शंभु हरेंद्र सेव्य मनिशं। वेतांत वेत्यम् विभुम् रामाख्यां जगदीश्वरं आज़। सुपुर्ण मार्ण मुशं। सुपुर्ण शंहरिं। वदंदेवं। कर्वा करम रभुवरं। वो पाल चुदाब मुण। सुपुर्ण शंभु सुपुर्ण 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 चम्रगुकुन कवाद आज निर्वराम में कामा दिक दो शरहितम। पुरुख ममान सम्चन। अदुलित बलधाम। हे मसरा हदे हम। दम जो है में विशान। क्या निनाम ग्रकर्यम। चम्रगुकुन कवाद निर्वराम। वाद आज निर्वराम। वाद आज निर्वराम। वाद जातम निर्वराम। जामवन्त के बच्छन सुहाई सुनी अनमंत दयाति भाई। तब लगि मोही परिखे हूँ तुम्ह भाई। सही दुख कंद मूल फल खाई। जब लगिया वो सीत ही देखी। होई ही काजु मोही अरख भी सेखी। यह कहिना इस बनी कहुमा था। चले ओभर की यह खरी रखुना था। सिंधु तीर एक भूधर सुन्दर कौत ककूदी चड़े उता उपर। बार बार रखु बीर संपारी। तरके उपवन तनय बन आरी। जही गिरी चरन देई हनु मन्ता। चले उं सुगा पाता ले तूरमीता। जिमि अमोघ रघुपती करवाना। एही हाती चले उपन माना। जलनी भी रघुपती दूत विचारी। ए मेनात हो ही शमहारी। के जलनी खद्णिता दूरमीता बन जलनी दूת-प्रबे के रखवNow डर रही यह संपारी। आम यहरी जलनी माना बना olması झाल झाल